आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, घर पर सुरक्षित होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। सो इसी के साथ मैं शुरू करता हूँ। My name is Shanu Jaiswal and you are watching your favourite channel Study For All. तो शुरू करते हैं। अभी हाल ही में एक चर्चा का विषय बना हुआ है mucormycosis, जैसा कि आप जानते होंगे, ठीक है। तो आपको स्लाइड में दिख रहा होगा, पीछे मैंने कुछ स्लाइड बनाया हुआ है, ठीक है, हैंड रिटन अपने भी कुछ हैं, ठीक है, मैंने पीपीटी बनाई हुई है, इस पर मैं आपको समझाने वाला हूँ। अबाउट 360 डिग्री, डिग्री पे मैं आपको समझाऊंगा कि क्या क्या है, ठीक है। तो आप सब देख रहे होंगे जो कोविड नाइन्टीन से जो रिकवर हो जा रहे हैं इस समय, फिर भी उनको रिकवरी के बाद भी कोरोना वायरस उनको हो जा रहा है। उसके बाद अगर रिकवर हो जा रहे हैं तो उनको एक नई डिसीज़ का सामना करना पड़ जा रहा है, जिसके बारे में हम सब डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, जो बहुत ही चर्चा का विषय बना हुआ है, ठीक है, बहुत ही चर्चा का विषय बना हुआ है। जैसा कि आप देख रहे होंगे, इसे बोलते हैं mucormycosis. क्या बोलते हैं? Mucormycosis. So let's study about mucormycosis. क्या है mucormycosis? देखिए, इसकी मृत्यु दर आप जब देख रहे होंगे, मॉर्टेलिटी रेट जो है 50% है, मतलब 50%, मतलब 100 में से अगर यदि 50 लोगों को हो जा रहा है तो 50 लोग इसमें मर जा रहे हैं, ठीक है। इसका दूसरा नाम यदि पूछेंगे तो क्या है? Zigomycosis. तो what is the another name of mucormycosis? तो Zigomycosis भी इसे कहा जाता है, ठीक है। इतने में कोई समस्या नहीं, समझ में आया होगा, ठीक है। ये मैंने आप लिखा भी हुआ है, ये पोस्ट कोविड डिसीज़ है। पोस्ट का मतलब बाद में होता है, पोस्ट का मतलब क्या होता है? बाद में होता है। मतलब ये कोविड जब आ, आ, किसी को हो रहा हो कोविड और वो रिकवर हो जाए उसके बाद, यानी पोस्ट कोविड मतलब कोरोना वायरस से रिकवर होने के बाद ये डिसीज़ हो रही है। तो देखिए इसमें क्या होता है, जो मेडिसिन जो लेते हैं, take medicine for corona virus, जो कोरोना वायरस के लिए जो मेडिसिन ली जा रही है, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा, किसके रूप में? एज स्टेरॉयड के रूप में। स्टेरॉयड मतलब जानते हैं कि स्टेरॉयड जैसे कि आ, कौन सी दवा ली जाती है इसमें, ठीक है, इंजेक्शन के रूप में रेमडेसिविर, नाम सुना होगा रेमडेसिविर, ठीक है। ये मैंने बताया था हेपेटाइटिस बी के लिए बनाई गई थी दवा, और हेपेटाइटिस बी भी जो है वायरल डिसीज़ है, ठीक है, लंग लिवर इन्फेक्टेड होता था उस समय हेपेटाइटिस बी आया था, और यह एक बहुत ही इन्फेक्शियस डिसीज़ था, संक्रामक रोग था ये, ठीक है। तो आप समझ रहे होंगे जो मैं वो चीज़ बताने जा रहा हूँ। और हेपेटाइटिस बी का जो वायरस था उसका भी आरएनए था, जेनेटिक मटेरियल, तो हेपेटाइटिस बी का भी अनुवांशिक पदार्थ आरएनए ही था। तो समझ रहे होंगे आप सब, ठीक है। वन बाय वन डिस्कस करते हैं एवरी टॉपिक पे। तो जो ले रहे थे मेडिसिन, ठीक, कोरोना वायरस के लिए, वो स्टेरॉइड ही तो था। अब देखिएगा ध्यान से, mucormycosis को, ठीक है, क्या बोलते हैं? Zigomycosis भी बोलते हैं, और इसे black fungus भी बोलते हैं। तो mucormycosis जो डिसीज़ हो रही है उसे black fungus भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये this is a fungal disease. तो जो कोरोना वायरस से रिकवर हो जा रहे हैं तो उनको black fungus डिसीज़ यानी mucormycosis डिसीज़ या Zigomycosis डिसीज़ का सामना करना पड़ जा रहा है। तो ये बहुत ही चिंता का विषय है। जानते हैं इसमें होता क्या है कि म्यूकस मटेरियल बन जा रहा है। म्यूकस मटेरियल जैसे कि स्पूटम बन जा रहा है। स्पूटम, इस म्यूकस मटेरियल क्या होता है? चिपचिपा पदार्थ बन रहा है, जैसे स्पूटम। स्पूटम को हम क्या बोलते हैं?
बलगम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बलगम बोलते हैं। और ये हमारे जमा हो जाता है कहाँ पे? ये हमारे लंग्स में, ठीक है, जमा हो जाता है। लंग्स मतलब फेफड़े में जमा हो जाता है। और लंग्स की जो क्रियात्मक इकाई होती है, देखिए लंग्स है, इसकी क्रियात्मक इकाई जो गुच्छेनुमा ग्रे ग्रेप्स क्लस्टर जैसे होती है, इस पर ये कवर कर देता है। कवर कर देता है तो ऑक्सीजन ओ टू क्या आ पाएगा? नहीं आ पाएगा, जिसके द्वारा सांस फूलने लगती है और फाइनली क्या होती है, डेथ भी हो जाती है, जो कोरोना वायरस में देखने को मिल रहा है। अब देखिएगा इसमें मैंने बनाया हुआ है जो पेशेंट कोरोना से रिकवर हो रहे हैं, मतलब जो क्या हो रहे हैं, रिकवर हो रहे हैं, ठीक है, उन्हें ये हो रहा है, ठीक है। तो बहुत ध्यान से देखिए, जो पेशेंट कोरोना से, ठीक है, रिकवर हो रहे हैं उन्हें हो रहा है, ठीक है, जो ठीक हो रहे हैं उन्हें हो रहा है। अब सबसे बड़ी कारण ये भी इसमें है कि देखिएगा ध्यान से, जो पेशेंट डायबिटिक हैं, डायलिसिस पे हैं, डायबिटिक मतलब जिन्हें शुगर वगैरह है, डायलिसिस पर हैं, मतलब जो उनकी किडनियाँ, डायलिसिस किसे किया जाता है, जिनकी किडनियाँ जो होती हैं, ठीक है, ये किडनियाँ जो हैं, ठीक है, जो काम नहीं करती हैं, तो दोनों किडनियाँ अगर काम नहीं कर रही हो तो उनको, देखिए किडनी का काम क्या होता है, ब्लड को फिल्टर करना, ब्लड को क्या करना है, फिल्टर करना होता है। अब इस स्थिति में फिल्टर करने का मतलब जो इम्प्योरिफिकेशन है, ठीक है, ब्लड में, उसे प्यूरिफाई कर देना, डिटॉक्सीफाई कर देना, जो टॉक्सिसिटी है, टॉक्सिक है उसमें, उसे सही कर देना। बट क्या हुआ, अगर ये मान लो फंक्शन नहीं कर रहा है, परफॉर्म नहीं कर रहा है किडनी, तो उस स्थिति में उसे डायलिसिस किया जाता है, जिससे ब्लड को आर्टिफिशियल मेथड से सही किया जाता है, ठीक है, इतना समझ में आया होगा। तो जो व्यक्ति डायबिटिक है, डायलिसिस पे है, या फिर उसे क्या है, कैंसर भी है, कैंसर से जूझ रहा हो, या फिर उसे वो हार्ट पेशेंट हो, मतलब हार्ट पेशेंट हो, ठीक है, हार्ट उसके सही नहीं, सही से काम कर रहे हो, तो अगर यह व्यक्ति, मैंने व्यक्ति को भी ये देखिए बनाया हुआ है मैंने, ठीक है, अगर ये व्यक्ति कोरोना की चपेट में है आया, अगर अगर ये व्यक्ति मतलब कोई व्यक्ति डायबिटीज़ था उसे कोरोना हो गया, या डायलिसिस पे था उसे कोरोना हो गया, या कैंसर था या उसे कोरोना हो गया, या हार्ट पेशेंट था उसे कोरोना हो गया, समझिएगा। तो अगर ये व्यक्ति अगर कोरोना की चपेट में आ गया, कोरोना की चपेट में अगर आ गया, अगर तो जब कोरोना की चपेट में आएगा तो भाई उसे सीधी सी बात है, उसे तो और भी रिस्क हो जाएगा, ठीक है। तो उसे रेमडेसिविर जैसे स्टेरॉयड उसको दिए जाएंगे तो वह घातक भी साबित हो जाते हैं। अभी आप देख रहे होंगे बहुत सारे लोगों का, ठीक है, सब कुछ प्रॉपर दिया जा रहा है, बट उनके लिए वो डेंजरस साबित हो रहा है। क्यों? क्योंकि देखिए उनको ध्यान से देखिएगा, इस स्लाइड में जो मैंने बता रहा था डायबिटीज डायबिटीज़ से वैसे उसकी क्या एंटीबॉडी रिस्पॉन्स ज़्यादा नहीं कर रही है, इम्यूनिटी वैसे वीक है, डायलिसिस में भी उसकी इम्यूनिटी वीक हो जाती है व्यक्ति की, पेशेंट की, कैंसर में भी तो बहुत ही कम हो जाती है उसकी इम्यूनिटी, और हार्ट पेशेंट में भी। इसीलिए वो जो स्टेरॉयड उसको ठीक करने के लिए भाई अब क्या करेंगे, ऑप्शन भी नहीं है, कोरोना वायरस भी हो गया तो उसे स्टेरॉयड तो दिए ही जाने दिए ही जाने पड़ेंगे मजबूरन। तो अब उसकी इम्यूनिटी वैसे ही वीक है, बहुत ही वीक है इम्यूनिटी, तो इस स्थिति में क्या होगा, इस स्थिति में क्या होगा, ठीक है, उसे ये स्टेरॉयड घातक भी उसके लिए साबित हो सकता है। अब देखिएगा मैंने क्या बताया था, पहला चीज़ mucormycosis डिसीज़, ठीक है, ये फंगल डिसीज़ है। पहली बात जानिएगा कवक जनित रोग है, कवक से। इसको दूसरा नाम था <clears throat> Zigomycosis और उसका मृत्यु दर पचास प्रतिशत है, ठीक है, और इसे mucormycosis भी कहते हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा।
अब देखिएगा, इसे black fungus भी बोला था, अभी मैंने बताया था, क्या बोलते हैं, black fungus. अब ये black fungus क्या हुआ, एयर में है, अब एयर के थ्रू, अब एयर में हमने सांस लिया, ब्रीथ लिया, और ये कहाँ आया, नोज़ के थ्रू आया, नोज़ मतलब नाक के थ्रू इंटर कर गया हमारी ह्यूमन बॉडी में। क्या कर दिया, देखिए ये हमारी ह्यूमन बॉडी में क्या कर दिया, ये इंटर कर दिया, एंट्री कर दिया, ठीक है। अब इससे होता क्या है, जैसे इंटर किया तो ये हमारा जो फेस है, पहले ध्यान से देखिएगा, ये जो हमारी फेस है तो चेहरे के नीचे यहाँ पे ब्लैक स्पॉट हो जाते हैं। क्या होते हैं, यहाँ पे क्या होते हैं, ब्लैक स्पॉट हो जाते हैं, ठीक है। तो आँख के नीचे, आँख के नीचे और काले निशान हो जाते हैं, ब्लैक स्पॉट। ये देखो फेशियल जो स्पेशल है ना, का, कान, ए, सॉरी नाक, नोज और आई के नीचे में, नीचे में बीचों बीच में आँख के नीचे क्या होते हैं, काले निशान यानी ब्लैक हेड्स हो जाते हैं। आप समझिएगा, दूसरा मैंने इधर भी कुछ समझाया हुआ है कि कैसे ये प्रॉब्लम कॉज करता है, समझिएगा एक चीज़, एक एक चीज़ समझिएगा, ठीक है। प्रॉब्लम कैसे कॉज करता है देखिएगा, ये नाक के थ्रू इंटर कर रहा है, ठीक है, नाक के थ्रू इंटर किया, उससे पहले जब नाक के थ्रू जब जाएगा तो यहीं तो होगा, ठीक है, नाक के थ्रू देखिए गया तो यहीं पर तो होगा। यहाँ पे जो इस एरिया में है, ये आँख के नीचे और नाक के बीच में, यहाँ पे पूरे एरिया में क्या होता है, ब्लैकनेस आती है, उसे बोलते हैं ब्लैक हेड, जो अभी मैंने बताया था, ब्लैक हेड हो जाती है। अब आँख के नीचे ये क्या हो गया, ठीक है, ब्लैक हेड हो गया। फिर चेहरे में कुछ, जैसे एक समय भी, एक दिन बीतता है या एक कुछ ही समय बाद क्या होता है, चेहरे में पेन होने लगता है, मतलब फेशियल एक होने लगता है, फेस मतलब चेहरे में पेन होने लगता है, because उसका असर अभी यहीं पे है, फेशियल फे, फेस पर है। फिर उसके बाद क्या होगा, सिम्टम्स क्या आएंगे, सर दर्द होने लगेगा, ये मैंने स्लाइड वन बाई वन बताया है। उसके बाद क्या होगा, सर दर्द करने लगेगा, हेडेक होने लगेगा। फिर क्या होगा, जो आई साइट है, आई साइट इधर साइड, आई साइट खोनी पड़ जाएगी, ध्यान से देखिएगा, आई साइट पूरा काले ब्लैक हो जाते हैं, साथ साथ आई साइट, आई साइट मतलब उसे दिखना भी बंद हो सकता है, आई साइट मतलब देख भी नहीं सकता व्यक्ति। उसके साथ साथ क्या होगा, अगर ये ज़्यादा इन्फेक्शन इसका बढ़ गया तो नोज़ का, नोज़ का जो बोन होता है, मतलब जो नाक की हड्डी होती है, अस्थि होती है, उसे काटनी भी पड़ सकती है। ये देखिएगा बहुत ध्यान से, जो नोज बोन होता है उसे काटना भी पड़ सकता है, that is, that is very critical, ठीक है, बहुत ही डिफ़िकल्ट सर्कमस्टेंस रहेगा, बहुत ही मुश्किल परिस्थिति रहेगी उस पेशेंट के लिए। और यदि प्रॉपर जल्दी से इलाज नहीं, ट्रीटमेंट नहीं किया गया ट्रीटमेंट, तो उस व्यक्ति की जान भी जा सकती है, जैसे कि देखने को मिल रहा है। That is another disease of fungus, ठीक है, ये फंगस का ही डिसीज़ है, ठीक है, कवक जनित रोग है। अब इसमें मैंने यहाँ पे स्लाइड में मैंने कुछ बताने की कोशिश की है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, एक चीज़ समझिएगा, ठीक है, ये आप देख रहे होंगे, ध्यान से देखिएगा, ठीक, थोड़ा सा मैं दूसरा कलर ले लूँ, यूज़ कर लूँ, ठीक, ध्यान से देखिएगा, ठीक, समझिएगा। शुरुआती लक्षणों में मरीज को पहले जुकाम होता है, इसके बाद ज़्यादातर लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं। जो नॉर्मली जुकाम में तो और भी सारी दवाइयाँ लिया, चेस्टॉन कोल्ड, बाकी बाकी जो दवाइयाँ लिया वो लिया, ठीक है, तो क्या होता है डॉक्टर के पास नहीं जाते हैं और घरेलू इलाज शुरू कर देते हैं। हम अपना स्टीम लेना ये सब शुरू कर दिया, और स्टीम लेने से इसमें क्या होगा, अगर mucormycosis अगर इंटर कर गया है, ये फंगस इंटर कर गया है तो ये क्या होगा, इन्फेक्शन को और बढ़ा देगा, ठीक है। तो यही दिक्कत होने लगता है, जिससे इन्फेक्शन, अब जैसे होम ट्रीटमेंट शुरू कर दिया है घरेलू इलाज, जिससे क्या होता है, इन्फेक्शन बढ़ जाता है भाई। इन्फेक्शन क्या होता है, इन्फेक्शन जो होता है, इन्फेक्शन बढ़ जाता है, ठीक है। बहुत ध्यान से देखिएगा, इन्फेक्शन क्या होता है, बढ़ जाता है, समझिएगा, ठीक है। इन्फेक्शन क्या होता है, बढ़ जाता है। कुछ समय बाद कफ जम जाता है, देखिए स्पूटम जमने जमा हो जाता है, कफ जमने लगता है और नाक के पास गांठ बन जाता है। देखिए नाक के पास क्या होती है, गांठ, ठीक है, ट्यूबर बन जाती है, गांठ बन जाती है। इस गांठ का सीधा असर आंखों पर होता है, इसीलिए सीधा असर आंख पर होता है, आई साइट इसीलिए खोनी पड़ जाती है, ठीक है। व्यक्ति को आंखों पर होता है, जिससे जिसके बाद आंखें चिपकने लगती है भाई, आंखें चिपकने लगेगी, ठीक है। और सिर में तेज दर्द होने लगता है, जैसे कि मैंने बताया था, इसलिए आँख गाल आँख गाल में क्या होती है, सूजन होता है और नाक में रुकावट होने लगता है भाई। अब ये जमने लगेगा, स्पूटम कफ जमने लगेगा, बलगम सारी चीज़ नाक अगर म्यूकस मटेरियल क्या कर लेगा, जमा देगा, ठीक है। इसके बाद क्या होता है, अथवा काली सूखी पपड़ी पड़ने के तुरंत बाद एंटी फंगल थेरेपी शुरू कर देनी चाहिए। यदि ब्लैक हेड हो रहे हैं या पपड़ी जम जा रही है ब्लैक ब्लैक, तो आपको तुरंत एंटी फंगल थेरेपी शुरू करनी चाहिए, ठीक है। ये किसका कहना है, ये आर्टिकल है डॉक्टर बेला बेन प्रजापति जी का, जो अहमदाबाद में सिविल अस्पताल में काम करते हैं, ठीक है। बहुत ही मशहूर डॉक्टर हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा होगा, आगे की ओर बढ़ते हैं। ये डॉक्टर का कहना है, देखिएगा ये एंटी सर्जन है, ये एंटी सर्जन है, ठीक है। The government has no to the government has to ensure price control and adequate supply anti fungal for mucormycosis, the situation is serious. सोचिए इन्होंने क्या बोला, द सिचुएशन इज सीरियस, ये सिचुएशन चल रहा है, ठीक है, mucormycosis का, ये बहुत सीरियस है। Rational use of steroids the need of the hour, जो अगर स्टेरॉइड ले रहे हैं, ठीक है, उसका ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाहिए। अब क्या करेंगे, ऑप्शन भी तो कोई चीज़ नहीं है, ठीक है। तो ये बहुत सीरियस है mucormycosis. ये भी ईएनटी स्पेशलिस्ट हैं और ये भी आप देख रहे होंगे ईएनटी सर्जन हैं, सर्जन है, ठीक है। और डॉक्टर बीपी देसाई चेयरमैन है साउथ, ठीक है, गज एकेडमी ऑफ, ठीक है, ऑटलर ऑटोलॉजी के, ठीक है। तो बहुत ध्यान से देखिएगा। तो ईएनटी है, ईएनटी का मतलब होता है ईयर नोज एंड थ्रोट, ठीक है। ईयर मतलब कान, नोज मतलब नाक और गला विशेषज्ञ, नाक कान गला विशेषज्ञ है, ठीक है। तो इन्होंने भी बोला है कि बहुत ही दिक्कत है, ठीक है, ये बहुत ही दिक्कत सीवियर कर रहा है, इसका डायग्नोसिस करना, इसका ट्रीटमेंट करना, ठीक है, थोड़ा सा ये क्रिटिकल हो रहा है, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा। इसके बाद <coughs> आप भी कह रहे हैं, ठीक है, अतुल पटेल जी हैं, ये भी ईएनटी सर्जन है, ठीक है। Sign such as facial pain, facial pain चेहरे में दर्द होता है, जॉ में पेन, जबड़े में पेन होता है, फ्रेश ऑनसेट ऑफ हेडेक, हेडेक भी होने लगता है, आई पेन, आंखों में दर्द होने लगता है, ईयरली, ठीक है, ये सब हो, होगा जल्दी, शुरुआत में ही ये सब दिखाएगा, ईयरली मतलब शुरुआत में ही दिखाएगा। Mucormycosis is treated better if caught early. यदि देखिए कितना बड़ी चीज़ उन्होंने बोला है, ठीक है, अतुल पटेल जी ने क्या बोला है, यदि mucormycosis को ट्रीटेड कर दिया जाएगा तो अगर जल्दी अर्ली अगर ट्रीटेड कर लिया गया, पकड़ लिया गया कि हाँ यही डिसीज़ है mucormycosis, तो उससे अच्छे से ट्रीटमेंट किया जा सकता है, ठीक है, इसका ट्रीटेड बेटर हो सकता है अगर हम कॉट कर लें, पकड़ लें अर्ली, अर्ली मतलब जल्दी, ठीक है। ये देखिए अब आप जानिएगा, बहुत लोग बहुत खुश होते हैं, अरे वाह हम तो कोविड मुझे हुआ, कोविड कोरोना वायरस हुआ और हम रिकवर हो गए, निगेटिव भी आ गया हमारा, अब बहुत मौज है। लेकिन नहीं, देखिएगा कोविड निगेटिव होने के बाद खुद को कैसे रखें फिट, तो देखिएगा बहुत ध्यान से, बहुत कैसे फिट रखें, ये मेरा दायित्व बनता है एज ए बायोलॉजिकली <coughs> मैं स्टूडेंट हूँ तो मुझे एक मेरा दायित्व बनता है कि मैं बताऊँ, ठीक है, क्या करना चाहिए। दिन में तीन से चार लीटर पानी पिए, सिर्फ दिन की बात कर रहा हूँ, जो दस बजे से लेकर पाँच बजे तक है उसमें तीन से चार लीटर पानी पिएं। जब कोविड से आप रिकवर हो जाएं फिर भी आप उतना मत ये रहे कि आप पूरा अपने पर ध्यान ना दीजिए, ठीक है। तीन दिन में तीन से चार लीटर आप क्या पीजिए, पानी पीजिए। फिर बहुत ध्यान दीजिए, शक्कर से परहेज कीजिए, शक्कर बिल्कुल, ये देखिए इसने दिखाया हुआ है ना, थम्स नीचे किया हुआ, शक्कर से परहेज कीजिए, यूज़ ही मत कीजिए शक्कर, तो और सही रहेगा। मौसमी फल खाइए, हरी सब्जियां खाइए, विटामिन सी लीजिए, क्या लीजिए, विटामिन सी लीजिए, ठीक है, ये सब सारी चीज़ें लीजिए। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। फिर क्या है, एक चीज़ और है कि नियमित क्या कीजिए, नियमित योग और प्राणायाम करें, प्राणायाम करें, प्राणायाम या मतलब योग कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए। लेकिन जो आप योग कर रहे हैं बहुत तेज़ी के साथ योग मत कीजिए, ठीक है। आप अभी रिकवर हुए हैं तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ पड़ सकता है, बहुत आराम से, ठीक है, ईजिली कीजिए, आराम से आप प्राणायाम कीजिए, ठीक है, योग कीजिए। ऐसे आप सबके लिए क्वेश्चन है कि विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है, कमेंट सेक्शन के बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और आप क्या लीजिए, देखिएगा <coughs> प्रोटीन लीजिए, जितना हो सके प्रोटीन, मतलब दाल का पानी पीजिए खूब, या दाल का प्रयोग ज़्यादा कीजिए, ठीक है। सोयाबीन लीजिए, बहुत ध्यान से देखिएगा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा। और क्या लीजिए, सोयाबीन लीजिए, ठीक है। पोषण से भरपूर भोजन करें। पोषण से भरपूर पोषण किसे कहते हैं, इसमें प्रोटीन हो, कार्बोहाइड्रेट हो, ठीक है, ज़्यादा वसा मत लीजिए, ठीक है, मिनरल्स हो, ये सब सारी चीज़ें लीजिए, ठीक है। कैलोरी को नज़रअंदाज ना करें। कैलोरी कैलोरी कहाँ से मिलेगा आपको, कार्बोहाइड्रेट चीज़ें, रोटी वोटी खाइए, ठीक, कैलोरी मिलेगा आपको, ठीक है, ये ध्यान से देखिएगा। और सबसे महत्वपूर्ण मैंने बताया था, खूब तरल पदार्थ लें, तो जैसे जूस पीजिए, फ्रेश फ्रूट जूस पीजिए, नहीं हो तो सिर्फ पानी पानी खूब पीजिए, तीन से चार लीटर मैंने जैसे, जैसे कि यही बताया था आपको, ठीक है। ये ध्यान से देखिए, एक्सपर्ट द्वारा कहा गया है।
ध्यान से देखिएगा, इसके लिए गेट मोर रेस्ट, रेस्ट बहुत कीजिए, ठीक है। जो कोरोना वायरस से रिकवर हो चुका है, निगेटिव आया है बाद में उनका, तो वो गेट मोर रेस्ट, वो खूब रेस्ट करें। स्टे हाइड्रेट हाइड्रेटेड, हाइड्रेटेड का मतलब क्या होता है, मैंने बताया था हाइड्रेटेड का मतलब ये होता है खूब पानी जितना से जितना इंटेक करें, ठीक है, स्टे करें मतलब खूब पानी पिएं, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और लिखा हुआ है, देखिए इस आर्टिकल में यहाँ पे ये भी लिखा है deep breathing exercise for healthy lungs. Deep breathing लीजिए, गहरी सांस लीजिए, ठीक है, एक्सरसाइज कीजिए फॉर हेल्थी लंग्स, बट बहुत ही प्रेशराइज होके मत कीजिएगा, बहुत प्रेशर लेके मत कीजिएगा। और यहाँ पे फोर्थ फिगर में आप देख रहे होंगे, योग कीजिए और प्राणायाम कीजिए। तो बताइए मेरा इन्फॉर्मेशन कैसा लगा आप सबको। चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching, keep it up. हंसते रहें, पढ़ते रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें।